Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys, Google Analytics 4 के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरीके से हम लोग अपने Google Ads के अकाउंट को कनेक्ट कर सकते हैं Google Analytics 4 के अकाउंट के साथ। गाइस, कनेक्शन की जो प्रोसेस है उसको हम लोग अभी देख लेंगे, बट उससे पहले ये समझना ज़रूरी है कि क्या फ़ायदे हैं अगर हम Google Ads का जो हमारा अकाउंट होता है उसको कनेक्ट कर दें हम लोग Google Analytics 4 के अकाउंट के साथ। तो दो मैं मेजर आपको बेनिफिट्स यहाँ पर बताने वाला हूँ। सबसे पहला जो बेनिफिट है वो ये है कि जो हमें रिपोर्ट्स दिखाई देती हैं Google Analytics के अंदर, राइट, उन रिपोर्ट्स के आगे कुछ मैट्रिसेस होती हैं। तो अगर आप Google Analytics 4 को Google Ads अकाउंट के साथ कनेक्ट कर देंगे तो जो बेसिकली आपके Google Ads से रिलेटेड कुछ मैट्रिसेस होती हैं वो भी आपको Google Analytics के अंदर आपको दिखाई देने लगेंगी। जैसे कि जो आपके एक्विजिशन रिपोर्ट है, इसके अंदर अगर आप जाएंगे तो Google Ads से रिलेटेड मैट्रिसेस को देख पाएंगे। अगर जो ये यूजर रिलेटेड रिपोर्ट्स हैं इसके अंदर जाएंगे तो आप Google Ads से रिलेटेड कुछ मैट्रिसेस को देख पाएंगे। तो कहने का मतलब यह है कि अगर हम इन दो प्लेटफॉर्म्स को आपस में कनेक्ट करते हैं तो Google Ads से रिलेटेड कुछ मैट्रिसेस को हम लोग यहाँ Google Analytics या हम लोग कहें GA4 उसके अंदर हम लोग देख सकते हैं। This is actually the benefit number one. और जो हमारा दूसरा फायदा है वो ये होता है कि Google Analytics में जब हम लोग एनालिसिस कर रहे होते हैं, हम लोग अपनी ऑडियंसेस को देखते हैं, बहुत ही कायदे से हम लोग अपनी ऑडियंसेस को स्टडी करते हैं। उसके बाद अगर हम उस पर्टिकुलर ऑडियंस को इंपोर्ट करना चाहें Google Ads के अंदर, लेट्स से एग्जांपल के तौर पे मान के चलते हैं कि हमें लगता है कि जो लोग हमारी वेबसाइट के एक स्पेसिफिक पेज के ऊपर आए हैं, हम लोग केवल इनको अब Google Ads के थ्रू एड दिखाना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, हम उस पर्टिकुलर ऑडियंस को क्रिएट कर लेंगे Google Analytics के अंदर और उसको इंपोर्ट कर देंगे हम लोग अपने Google Ads के प्लेटफॉर्म में, राइट। किस तरीके से इंपोर्ट करते हैं इसको भी हम लोग आगे आने वाले वीडियोस में कवर करेंगे, क्योंकि इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग केवल बात करने वाले हैं किस तरीके से दोनों ही प्लेटफॉर्म्स को हम लोग कनेक्ट करते हैं। फाइन, तो बेनिफिट आपको पता चल गया। दूसरी चीज और इंपॉर्टेंट चीज ये कि आप कोशिश करें कि जिस भी आईडी के ऊपर आपका Google Analytics का अकाउंट है उसी ही आईडी के ऊपर जो है आपका Google Ads का अकाउंट भी होना चाहिए, तभी जो कनेक्शन है वो स्मूथ हो पाएगा। अगर गाइज ऐसा नहीं है तो उस पर्टिकुलर केस में या तो Google Analytics जो कि एक दूसरी आईडी के ऊपर है उसको Google Ads वाली आईडी के ऊपर उसका एक्सेस आपको देना पड़ेगा। लेट से मान के चलते हैं कि Google Ads का जो अकाउंट है वो a at the rate Gmail dot com के ऊपर है और Google Analytics का जो अकाउंट है वो b at the rate Gmail dot com के ऊपर आपने बनाया हुआ है। फाइन, तो आपका जो Google Analytics का अकाउंट है उसका एक्सेस आप a at the rate Gmail dot com पे दे दें तो क्या होगा कि Google Ads और Google Analytics सेम ही जीमेल आईडी के ऊपर उनका एक्सेस हो जाएगा, तब ये प्रोसेस जो है वो आसान हो जाएगी। या आप क्या करें कि जो आपका Google Ads है जो basically a at the rate Gmail dot com के ऊपर था और Google Analytics आपका b at the rate Gmail dot com के ऊपर था, तो आप b at the rate Gmail dot com के ऊपर Google Analytics का जो एक्सेस है वो आप दे दें। तो एक्चुअली आपको दोनों को सेम प्लेटफॉर्म के ऊपर लाना पड़ेगा, तभी जो है कनेक्शन पॉसिबल है। कनेक्शन आप दोनों तरीके से कर सकते हैं, आप Google Ads के प्लेटफॉर्म के ऊपर जाकर भी कनेक्ट कर सकते हैं, आप Google Analytics के प्लेटफॉर्म से भी कनेक्ट कर सकते हैं। यहां हम लोग Google Analytics के प्लेटफॉर्म से किस तरीके से कनेक्ट करेंगे इसको हम लोग देखने वाले हैं। तो गाइस यहां पर सीधे मैं आ जाता हूं एडमिन वाले सेक्शन पे। एडमिन वाले सेक्शन पे जाने के बाद आपको सिंपली पहुंचना है, ये प्रॉपर्टी वाले सेक्शन आपको दिख रहा है, इसके ऊपर।
और प्रॉपर्टी वाले सेक्शन में यहाँ पर हमें Google Ads लिंकिंग का ऑप्शन दिखता है। उसके बाद हम लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो लिंक के ऊपर आ जाएंगे। बस यहाँ पर आप देख सकते हो चूज Google Ads अकाउंट हमें दिखेंगे, क्योंकि जिस पर्टिकुलर आईडी से मैंने यहाँ पर Google Analytics बनाया हुआ है सिमिलर ही आईडी से मैंने Google Ads भी बनाया हुआ है, इसलिए मुझे यहाँ पर दिख रहा है। अगर नहीं बना होता तो ठीक है, मुझे एक्सेस देना पड़ता। तो अगर मुझे इसी को कनेक्ट करना है, सिंपल सी चीज है, मैं इसको सेलेक्ट कर लूंगा, ठीक है, और यहां से मैं इसको कंफर्म कर देता हूं, नेक्स्ट कर दूंगा। कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग्स में मैं इनेबल पर्सनलाइज्ड एडवर्टाइजिंग रखूंगा ताकि जो Google Analytics की ऑडियंस लिस्ट है और जो रीमार्केटिंग से रिलेटेड चीजें हैं वो मैं Google Ads में ले जा सकूं। और यहां पर जो ऑटो टैगिंग का ऑप्शन है इसको भी हम लोग इनेबल ही रखेंगे, फाइन। अब इससे क्या होता है कि जो आपका Google Ads का और जो Google Analytics का यूजर कनेक्शन है वो बहुत ही स्मूथ हो जाता है, फाइन। तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूं यहां से और नेक्स्ट कर देता हूं मैं। नेक्स्ट करने के बाद सिंपली हमें सबमिट के ऊपर क्लिक करना है, fine. So now you can see यहां पर जैसे आपने सबमिट किया ये लिंक क्रिएटेड का ऑप्शन आपको दिख रहा है। So this is how you actually link Google Ads account to your Google Analytics 4 property. अभी अगर हमें लगता है कि सिंपली हमें इसको रिमूव करना है, ठीक है, कई बार ऐसा होता है कि आपका कोई Google Ads का अकाउंट टर्मिनेट हो गया है, डिसेबल्ड हो गया है, तो यहां पर आप बहुत सारे Google Ads के अकाउंट आप अपने देखोगे, तो अगर आपको डीलिंक करना है उसको सिंपली आप डीलिंक भी कर सकते हो, ठीक है। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा यहां से, ठीक है। तो मुझे यहां पर एक बेसिक सी इंफॉर्मेशन इस लिंक से रिलेटेड जो होती है वो मुझे मिल जाएगी। अब मुझे सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है and I have to click on delete, ठीक है। जैसे मैं डिलीट के ऊपर क्लिक करूंगा आप देखोगे प्रॉपर्टी हमारी यहां से डिलीट हो गई। तो कोशिश करें कि अगर आपको लगता है कि आपकी जो वेबसाइट है उसके लिए आप जो है Google Ads रन करने ही वाले हैं, तो उस पर्टिकुलर केस में, क्योंकि Google Analytics तो हो गई होगा, अगर आपके पास वेबसाइट है तो Google Analytics तो आप वेबसाइट के ऊपर लगाओगे लगाओगे। ये एक सेकेंडरी चीज है कि Google Ads आप हो सकता है उसके लिए ना रन करो, बट अगर आपको लगता है कि आप रन करने वाले हो तो Google Ads का अकाउंट भी वहां पर बना लो और आपस में ही पहले ही लिंक कर लो ताकि कनेक्शन यहां पर बन जाए और बाद में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही। गाइस अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, पहली बार इस पर्टिकुलर वीडियो के ऊपर आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बहुत सारी प्लेलिस्ट फ्री है, एब्सोल्युटली फ्री, जो Digital Marketing से रिलेटेड है, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.